Hello everyone, welcome back to another video. आज की वीडियो में डिस्कशन करने वाला हूँ वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, जिसे कि VLSI के नाम से जाना जाता है। देखो, इस वीडियो को दो तरह के बच्चे देख रहे होंगे। फर्स्ट वो जो ब्रांच लेने वाले हैं, अगर इस ब्रांच को लेने वाले हो एटलीस्ट ये देख लो क्या इसका एडवांटेज है, क्या डिसएडवांटेज है। EC लेना अच्छा है या फिर EC स्पेशलाइजेशन VLSI, क्या इसका, इसका एनुअल रिपोर्ट आया है, इंडिया में मार्केट ग्रो कर रहा है या फिर तुम सुन रहे हो, इसके रिगार्डिंग एटलीस्ट जान लो ब्रांच को लेने से पहले। याद रखना, अगर तुम कोई ब्रांच ले लेते हो ना, चार साल तुम्हें पढ़ना होगा। बहुत सारे बच्चे रिग्रेट करते हैं कॉलेज, एटलीस्ट तुम यहाँ पे आए हो तो देख लो तुम्हारा क्या होता है। अगर तुम इलेक्ट्रॉनिक्स से कोई भी ब्रांच लेने वाले हो, सबके रिगार्डिंग वीडियो बना हुआ देख लो, तभी तुम डिफ्रेंशिएट कर पाओगे VLSI में ट्रिपल ई में क्या बेनिफिट है। साथ ही साथ लास्ट में बता भी दूंगा कौन सा लेना सही रहेगा, मेरा क्या कंक्लूजन है ये बता दूंगा मैं। देखो, इससे पहले मैंने EC के रिगार्डिंग ऑलरेडी वीडियो बना दिया हूँ, इलेक्ट्रिकल्स एंड इलेक्ट्रॉनिक्स के रिगार्डिंग वीडियो बना दिया हूँ, इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंटेशन के रिगार्डिंग वीडियो बना दिया हूँ, साइबर फिजिकल सिस्टम के रिगार्डिंग वीडियो बना दिया हूँ। आज मैं डिस्कशन करने वाला हूँ VLSI के ऊपर, कंप्लीट डिस्कशन करूंगा। इससे ज़्यादा डेढ़ वीडियो यूट्यूब पे कहीं नहीं मिलेगा, मैं गारंटी के साथ बोलता हूँ। दूसरे बच्चे वो हैं जो ब्रांच ले चुके हो। अगर तुम ब्रांच ले चुके हो, इस वीडियो में कंप्लीट आइडिया दे दूंगा कौन कौन सी कंपनी आ रही है, किस पे तुम फर्स्ट ईयर से ही फोकस कर सकते हो, CSIT के कौन कौन सी कंपनी के लिए तुम एलिजिबल रहोगे, ये भी बता दूंगा मैं। साथ ही साथ बहुत ऐसे कंपनी है जो फ्यूचर में वर्क कर रही है, ये भी मैं डेटा दिखा दूंगा, ठीक है। देखो, इस वीडियो में क्या क्या मैं डिस्कशन करने वाला हूँ। सबसे पहले बताने वाला हूँ what is VLSI branch, VLSI branch है क्या, एक आइडिया मिल जाएगा। उसके क्यों लेना है VLSI Branch, किस बच्चे को लेना है, ये भी मैं यहाँ पे बता दूंगा। उसके साथ ही साथ कंप्लीट सिलेबस के रिगार्डिंग बता दूंगा। देखो, सिलेबस तुम तभी समझ पाओगे जब तुम ये चारों वीडियो को देखो जो यहाँ पे बनाया हूँ, EC, triple E, EI, CP, इसके बाद ही समझ में आएगा। उसके एडवांटेज क्या ये बताने वाला हूँ, डिसएडवांटेज क्या ये बताने वाला हूँ, कंपनी फॉर प्लेसमेंट कौन कौन सी कंपनी प्रेजेंट आ रही है, फ्यूचर में कौन कौन सी कंपनी वर्क कर रही है, इसके रिगार्डिंग बता दूंगा। फ्यूचर स्कोप इसका क्या है ये बता दूंगा। साथ ही साथ कंपैरिजन करके बताऊंगा कौन सा लेना सही रहेगा, इसके रिगार्डिंग कंप्लीट बताऊंगा मैं, ठीक है। देखो, सबसे पहला क्वेश्चन है what is VLSI। VLSI होता क्या है। देखो, मैं इजी डिफिनेशन में लिखा हूं, VLSI means creating small computer chips that pack million of tiny part into a tiny space. समझ रहे हो, पहले जमाना का तुम कंप्यूटर देखते हो कि कितने बड़े बड़े होते हैं, आज का तुम देख लो कितना छोटा में इसको कन्वर्ट किया गया, कितना लेस पावर तुम्हारा यूज करता है। वही यहाँ पे बोल रहा है तुम्हारा, देखो, this help device like phone, computer work more faster, smarter and use less power. उसका देखो क्या, VLSI has made computer much smaller. तुम देख रहे हो ना पहले कितना बड़ा बड़ा होता था तुम्हारा चार्ल्स बेबेज के टाइम का, आज का तुम देख लो बहुत चेंज है तुम्हारा, smaller and more powerful and efficient. तुम्हारा पहले का देखोगे जब तुम अर्ली कंप्यूटर तुम्हारा आता था कितना बड़ा बड़ा होता था, नाइनटी फोर्टी, नाइनटी फिफ्टी का huge machine that fill room, पूरा रूम बराबर तक का एक एक कंप्यूटर होता था। उसके बाद थोड़ा टेक्नोलॉजी एडवांस हुआ तुम्हारा, फिर मेन फ्रेम कंप्यूटर तुम्हारा आया नाइनटी सिक्सटी, नाइनटी सेवेंटी का था, लार्ज था, पावरफुल था, computer use by the business, businessman सभी से यूज करते थे बिजनेस पर्पस के लिए ही।
उसके बाद पर्सनल कंप्यूटर आने लगा, smaller computer for a personal usage fitting on a desk, मतलब एक डेस्क पे इसको फिट किया जाता था। मैं अच्छे से बताऊंगा फिगर के साथ भी, थोड़ा वेट करो। उसके तुम देख लोगे 20 का एरा, हम लोग के टाइम का लैपटॉप आया, फिर इंटरनेट आया, पोर्टेबल हुआ कंप्यूटर, राइजेस ऑफ इंटरनेट सब भी आना स्टार्ट हुआ। उसके स्मार्टफोन सब आना स्टार्ट हुआ। आज तो लैपटॉप से ज़्यादा तुम स्मार्टफोन से ही वर्क कर सकते हो, ठीक है। उसके आज का तुम देख लोगे एडवांस टेक्नोलॉजी शुरू हुआ है। उसके थोड़ा डायग्राम से देख लो, ये क्या है, मेन फ्रेम कंप्यूटर, देख रहे हो एक बड़ा बड़ा रूम टाइप का कंप्यूटर होता था। उसके पर्सनल कंप्यूटर तुम्हारा आया, उसके लैपटॉप आया, फिर इंटरनेट आया, उसके 2020 तक में तुम देख लोगे स्मार्टफोन सब आना स्टार्ट हुआ। अगर आज तुम देख लोगे 2024 में तो एडवांस कंप्यूटर सब आना स्टार्ट हुआ है। और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना 2025 के बाद किस तरह कंप्यूटर आ सकता है। ये एक सिंपल डिफिनेशन बताया हूँ। इसी तरह से VLSI एक्चुअली में होता है क्या तुम्हारा, एक छोटा छोटा Semiconductor, तुम्हारा Semiconductor बड़े बड़े चीज को छोटे Semiconductor में कन्वर्ट करके उसे मोर एफिशिएंट वर्क करवाना और स्पेस को थोड़ा कम करवाना, एक्चुअली VLSI का यही डिफिनेशन होता है, ठीक है। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन क्या, वाई VLSI। इस पे आने से पहले एटलीस्ट यहाँ पे ये देखो, देखो तुम्हारा क्या है VLSI इंडस्ट्री, ठीक है। यहाँ पे देखो, थोड़ा मैं अच्छे से बताता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखो क्या है, VLSI industry in India growing at the rate of 10 से 12% एनुअली, बहुत अच्छा रेट से तुम्हारा इंक्रीज कर रहा है तुम्हारा ये 10-12% बहुत ज़्यादा होता है। By 2025 it expected to be reach 40 billion, तुम देख रहे हो। उसके तुम यहाँ पे देखो द VLSI इंडस्ट्री, थोड़ा देख लो यहाँ पे the VLSI industry reach growing, यहाँ पे दिख रहा हो तुम देखो कितना का तुम्हारा ये है और क्या क्या स्टेप लिया है ना 2026 तक, तुम समझ रहे हो। यहाँ पे 40 है, फिर यहाँ पे 80, टू एक्स से तुम्हारा यहाँ पे बढ़ रहा है। बाकी और भी दिख रहा होगा, तुम यहाँ पे ना स्क्रीनशॉट लेके थोड़ा पढ़ लो, अदरवाइज वीडियो लंबा हो जाएगा। जॉब अपॉर्चुनिटीज क्या है, अगर तुम देख लोगे फ्रेशर्स के लिए तुम्हारा क्या है, ये सब भी तुम्हारा यहाँ पे दिया हुआ है। डिमांड फॉर फ्रेशर यहाँ पर तुम्हारा दिख रहा होगा, VLSI इन कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स, ठीक है, डिमांड फॉर VLSI प्रोफेशनल्स तुम्हारा। उसके बाद VLSI 5G तुम्हारा VLSI इंजन, और भी बहुत कुछ था, मैं जितना मेरे से पॉसिबल हुआ वहाँ पे लाके रख दिया हूँ। याद रखना ग्लोबल Semiconductor चेन बहुत फास्ट से तुम्हारा ग्रो कर रहा है। ये समझ में आ गया हो क्या होता है तुम्हारा VLSI, उसके क्यों लेना है, ये समझ में आ गया। बहुत फास्ट रेट से ग्रो कर रहा है। एक समय था तुम्हारा, समय क्या आज भी है, IT sector बहुत तेजी से ग्रो कर रहा है। सिमिलरली अब देखोगे इलेक्ट्रॉनिक्स तुम्हारा देख लोगे आजकल एआई रोबोट आ गया है, सेल्फ ड्राइविंग कार हो गया, सब कोई इसी टेक्नोलॉजी पे वर्क कर रहा है Semiconductor यूज करके, ठीक है। उसके बाद तुम यहाँ देखो इंडिया Semiconductor मिशन, शायद इसके रिगार्डिंग तुम्हें पता होगा, अगर नहीं पता है एटलीस्ट ट्राई करो क्या है इंडिया Semiconductor मिशन। अगर नहीं पता है ना, मैं ट्राई करूंगा अपने WhatsApp Channel पे या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, तुम इसे पढ़ लेना या क्या रिपोर्ट आया है, ठीक है। ये सब रिपोर्ट पढ़ोगे ना तुम्हारा ही नॉलेज इनहेंस होगा, क्या आया है, क्या स्टेप लिया गया, एटलीस्ट देखो तुम्हारा इलेक्ट्रॉनिक्स पे क्या वर्क कर रहा है तुम्हारा गवर्नमेंट, ये सब देखो, एक आइडिया मिलेगा तुम्हारा, ठीक है, किस किस सेक्टर पे काम कर रहा है और कौन कौन से गवर्नमेंट इंटर्नशिप बच्चे को मिलते हैं, ये सब पता करो। बहुत सारे बच्चे को पता ही नहीं होता है, ठीक है। ये सब तुम देखना, मैं ट्राई करूंगा डिस्क्रिप्शन में, अदरवाइज अपने WhatsApp Channel पे इसे शेयर करने का मैं ट्राई करूंगा, ठीक है। उसके बाद ये देखो क्या था तुम्हारा इंडिया Semiconductor मिशन, इसके बारे में बता ही दिया, तुम थोड़ा पढ़ लेना। उसके तुम आज के समय में देख लोगे ना, ताइवान तुम देख लोगे वर्ल्ड लार्जेस्ट प्रोड्यूस Semiconductor, South Korea, Japan, China, United State, Germany, Malaysia, Singapore, ये सबका नाम है, बट इंडिया का नाम नहीं है। बट याद रखना, जिस तरह से इंडियन मार्केट ग्रो कर रहा है, इंडिया का भी नाम टॉप टेन में आ जाएगा, जिस तरह से सेमीकंडक्टर को इंडियन गवर्नमेंट प्रोवाइड कर रही है। इसी कारण से बोल रहा हूँ, इलेक्ट्रॉनिक्स का तुम प्रेजेंट देख लो या फिर फ्यूचर देख लो, दोनों ही अच्छा है, बहुत तेजी से ग्रो कर रहा है और इंडिया को ग्रो करना होगा। चाहे तुम्हें यहाँ पे दिख भी रहा होगा, इंडिया चाइना वाइना पे थोड़ा डिपेंडेंट नहीं रहना चाहता, वो आत्मनिर्भर भारत बना रहा है, इसके लिए उसे सेमीकंडक्टर पे वर्क करना ही पड़ेगा, यही रियलिटी है। इसी कारण से बता रहा हूँ, बहुत अच्छा फ्यूचर स्कोप है तुम्हारा। अब ईसी लेना है या फिर VLSI लेना है, ये वीडियो के एंड तक पता चल जाएगा। उसके सिलेबस देख लो, मैं ट्राई कर रहा हूँ थोड़ा फास्ट कवर करूँ। तुम देख लो यहाँ पे बोलोगे क्या भैया थर्ड सेमेस्टर से है, याद रखना फर्स्ट सेमेस्टर जो होता है एंड सेकंड सेमेस्टर होता है बिल्कुल सेम होता है सारा ब्रांच का, चाहे तुम्हारा सी एस हो, I T हो, ए I am L हो, डेटा साइंस हो, साइबर सिक्योरिटी, आई ओ टी हो, ई सी हो, ट्रिपल ई हो, कुछ भी हो, सिविल हो, मैकेनिकल हो, सब सबका सिलेबस सेम ही होता है। तुम देख लो यहाँ पे थर्ड सेमेस्टर का दिख रहा होगा, ठीक है, ये तुम्हारा थर्ड सेमेस्टर है, ये तुम्हारा थर्ड सेमेस्टर यहाँ पे देखो दिख रहा होगा, नेटवर्क एनालिसिस ये देख लो, ठीक है। उसके तुम आ जाओ फोर्थ सेमेस्टर पे, यहाँ फोर्थ सेमेस्टर भी शायद दिख रहा होगा, स्क्रीनशॉट ले लो क्या पढ़ना होगा, एटलीस्ट तुम सर्च कर लो तुम्हें मजा आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है सेमीकंडक्टर में पढ़ने में। लाइक क्लास ट्वेल्थ में तुम पढ़े होगे सेमीकंडक्टर चैप्टर, उसमें कितना तुम्हें मजा आया। देखो कभी भी कोई भी ब्रांच लेना अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग लेना, बता रहा हूँ, अदरवाइज चार साल बर्डन हो जाएगा तुम्हारे ऊपर। VLSI designing हो गया, बाकी सब यहाँ पे दिख रहा होगा, स्क्रीनशॉट ले लो और पढ़ लो, ठीक है। उसके तुम आ जाओ तुम्हारा फिफ्थ सेमेस्टर में, यहाँ भी दिख रहा होगा फिफ्थ सेमेस्टर देख लो, ठीक है, उसके देख लो, ठीक है, फिफ्थ सेमेस्टर तुम्हारा खत्म। उसके तुम आते हो सिक्स सेमेस्टर पे, ठीक है, सिक्स सेमेस्टर देख लो, मैनेजमेंट ये देख लो, प्रोग्राम इलेक्टिव, प्रोग्राम इलेक्टिव में भी चांसेस रहता है कि तुम सी एस I T का भी ब्रांच का पढ़ सकते हो। ये program elective, open elective, open elective open book होता है, डरने की कोई बात नहीं है, ठीक है, ओपन बुक या फिर बोल सकते हो ऑनलाइन एग्जाम हो जाता है इसका, बट प्रोग्राम इलेक्टिव पढ़ना होगा, ठीक है, यहाँ पे देख लो। उसके बाद तुम आ जाओ सेवन सेमेस्टर में, ठीक है, सेवन सेमेस्टर प्रोग्राम इलेक्टिव थ्री हो गया, प्रोग्राम इलेक्टिव फोर हो गया, प्रोग्राम इलेक्टिव फाइव हो गया, प्रोग्राम इलेक्टिव सिक्स हो गया, सेवन्थ हो गया, ओपन इलेक्टिव थ्री हो गया, या फिर तुम्हें माइनर प्रोजेक्ट भी करना पड़ेगा सेवन सेमेस्टर में। देखो एट सेमेस्टर में बेसिकली क्या होता है ना, तुम्हें इंटर्नशिप करना होगा कॉलेज के थ्रू। मोस्टली देखोगे ईसी वाले सबका, VLSI वाले का इंटर्नशिप लग ही जाता है। अगर इंटर्नशिप नहीं लगता है बैड लक, तुम्हें कॉलेज में ही प्रोफेसर के अंदर रह के प्रोजेक्ट करना होगा, ठीक है। बाकी यहाँ पे दिख रहा होगा, तुम यहाँ पे देख लो। शायद सिलेबस के रिगार्डिंग समझ में आ गया होगा, फिर भी कोई डाउट होगा तो मेरे से कमेंट सेक्शन में पूछना, ठीक है। उसके बाद देख लो माइनर स्पेशलाइजेशन, ठीक है, सी एस I T का सारा माइनर स्पेशलाइजेशन है, तुम चाहो तो उसमें भी कर सकते हो। Artificial intelligence, machine learning, soft computing and technique, computer vision, ये सब तुम्हारा कोड है, ये सब तो ऐसे ही पढ़ोगे ही। ट्राई करना इसमें से भी, अगर तुम्हें चाह रहे हो नहीं भैया बैकअप के लिए ना मैं सी एस I T का भी कुछ पढ़ लूँ, एटलीस्ट मेरे पास बैकअप रहे, तो ट्राई करना ये सब पढ़ लेने का, ठीक है। अदरवाइज ईसी में VLSI में इतना फ्यूचर स्कोप है ना, कहीं और जाने की नीड नहीं है। तुम कोड अच्छे से पढ़ ली, जॉब अच्छा मिल जाएगा तुम्हारा। फिर भी तुम मैं बोलूँगा इसमें से स्पेशलाइजेशन एक दो कर लेना सही रहेगा, ठीक है। उसके बाकी सब दिख रहा होगा, देख लो, इस तुम्हारा कोड ही है, ये सब कोई दिक्कत होगा नहीं, तुम्हारा कोड ही ये सब, ठीक है। उसके बाद देखो अदर प्रोग्राम इलेक्टिव का भी तुम्हारा डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिथम ये सभी तुम्हारा दे रहा है, तुम समझ रहे हो, पूरा वर्क कर रहा है। किसी चीज़ को सेल्फ ड्राइविंग कार देख लोगे, वहाँ भी तुम्हारा देख लोगे साइबर फिजिकल सिस्टम का वर्क होता है, VLSI का होता है, साथ ही साथ कंप्यूटेशनल टेक्नोलॉजी का भी तुम्हारा वर्क होता है, ये सब का तुम्हारा रहता है, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लो, तुम्हारा दिख रहा होगा, ओपन इलेक्टिव कोई नीड नहीं है, ओपन बुक एग्जाम होता है, शायद ये समझ में आ गया होगा।
उसका क्या एडवांटेज क्या है? एडवांटेज तो बता ही दिया हूँ मैं, High Demand, बहुत ज़्यादा डिमांड है इसका। जितने भी टॉप टेक कंपनी देख लो, कि मैं बता ही दिया हूँ उसका, तुम देख लो स्पेशलाइजेशन में, यहाँ भी तुम देख रहे ही होगे पूरा डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिथम CSIT का है, ये भी CSIT का है, बाकी ये भी CSIT का है। जितने भी टेक कंपनी है, ठीक है, जितने भी top tech company also need VLSI engineer. उसका जॉब देख लोगे ना, रोल इन डिजाइनिंग, डिजाइनिंग में भी तुम पार्टिसिपेट कर सकते हो, लाइक अप्लाई कर सकते हो, टेस्टिंग में भी कर सकते हो, चिप मेकिंग में भी कर सकते हो। देखो तुम टेक इंडस्ट्री के लिए एलिजिबल हो, टेस्टिंग वाले में भी एलिजिबल हो, चिप इंडस्ट्री में भी तुम एलिजिबल हो। उसके बाद क्या है, technology innovation, work on the advance tech पे तुम्हारा वर्क कर रहा है, स्टेबल करियर है तुम्हारा। अगर तुम्हारा ईसी को अच्छी कंपनी में तुम प्लेस हो जाते हो ना, ऐसा नहीं है कि CSIT है तुम्हें रिप्लेस कर दिया जाएगा, फायर कर दिया जाएगा। अगर एक बार तुम मेहनत करके किसी कंपनी में चले जाते हो, तुम्हारा लाइफ वहाँ पे स्टेबल है, ऐसा कोई दिक्कत नहीं होने वाला CSIT की तरह, ठीक है। उसके डिसएडवांटेज देखो, मैं फिर से बोल रहा हूँ, अच्छे से बोल रहा हूँ, बार बार बोल रहा हूँ, अगर तुम EC, ट्रिपल ई या फिर VLSI अगर लेने वाले हो, ट्राई करना अच्छे कॉलेज में लेने का। इस बात को याद देख लेना, एटलीस्ट कॉलेज में उस तरह के प्रोफेसर है या फिर नहीं है, उस तरह का लैब है या फिर नहीं है। देखो VLSI, electronic, ये सब ब्रांच क्या होता है ना, प्रैक्टिकल नॉलेज देखा जाता है। कॉलेज में अगर तुम प्रैक्टिकल करोगे ही नहीं तो फिर कैसे क्या होने वाला है। एज फॉर एग्जाम्पल कोई देखो CSIT किसी भी कॉलेज से लेना वर्थ इट इसलिए होता है क्योंकि CSIT तुम यूट्यूब से ही पढ़ सकते हो, किसी कोर्सेज लेकर ही पढ़ सकते हो, एक लैपटॉप चाहिए होता है। बट ECE सब में ना तुम्हारा VLSI में ऐसा नहीं होता है, एटलीस्ट कैंपस में तुम्हारा उस तरह का लैब होना चाहिए जहाँ तुम प्रैक्टिकल सीख सको। मैं बोलूंगा सबसे पहले देखना अच्छा कॉलेज लेना है, मुझे कमेंट सेक्शन में बताना तुम किस कॉलेज में जा रहे हो। एटलीस्ट अगर मुझे पता होगा बता दूंगा, हाँ तुम इस कॉलेज में ले सकते हो, अदरवाइज बोल दूंगा यहाँ पे मत लो। और मैं सारा कमेंट का अच्छे से रिप्लाई करता हूँ। मुझे पता है अगर एक मिस्टेक कर दोगे ना चार साल तुम्हें रिग्रेट करना पड़ सकता है, इसी कारण मैं ट्राई करता हूँ मैक्सिमम कमेंट का रिप्लाई कर देने का। मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ अच्छा कॉलेज हो तभी इस ब्रांच को लेना, अदरवाइज CSIT की तरफ जाओ, यहाँ पे जॉब के अच्छे चांसेस हैं, क्योंकि EEC हो गया, VLSI हो गया, कैंपस डिपेंडेंट होता है। कैंपस से प्लेसमेंट हो गया तो वेल एंड गुड, अदरवाइज बहुत मेहनत करना पड़ता है, बहुत ज्यादा। बट CSIT वाले को क्या होता है ना, कैंपस से प्लेसमेंट ना भी होना, ये फाइट करके ऑफ कैंपस लेके एक दो साल का एक्सपीरियंस लेकर के अपना ग्रोथ अच्छा कर लेते हैं। उसके बाद गुड फैकल्टी एंड इंफ्रास्ट्रक्चर बता ही दिया हूँ मैं, EC, VLSI, any branch, CSE को छोड़ के सब need practical knowledge, good lab, good equipment matter, good faculty matter lots, इस बात को तुम याद रखना। और हार्डेस्ट सब्जेक्ट, जैसे मैं सुना हूँ ना, EC हो गया, VLSI हो गया, कॉम्प्लेक्स है तुम्हारा टॉपिक, देखोगे Semiconductor का टॉपिक भरा हुआ होगा, पूरा इलेक्ट्रॉनिक्स टाइप का टॉपिक भरा हुआ रहता है। टफ तो नहीं बोलूंगा मैं, बोलूंगा कॉन्सेप्चुअल रहता है। तुम क्लास ट्वेल्थ में ही पढ़े होगे इलेक्ट्रॉनिक्स जितने भी पार्ट है तुम्हारा, लाइक का करंट, इलेक्ट्रिसिटी, EMI, AC, सारा का सारा कॉन्सेप्चुअल है, Semiconductor सारा कॉन्सेप्चुअल है। इसी कॉन्सेप्ट से टफेस्ट ब्रांच बोला जाता है EC को, तुम्हारा ट्रिपल ई को, VLSI को, ठीक है। एडवांटेज भी समझ में आ गया, डिसएडवांटेज भी समझ में आ गया। उसके बाद कंपनी, देखो कौन कौन सी कंपनी आ रही है, कंपनी फॉर इलेक्ट्रॉनिक्स और VLSI स्पेशली। करंट कंपनी तुम देख लोगे Intel, leading in micro processor and semiconductor innovation पे पूरा अच्छे से इंटेल वर्क कर रही है। उसके बाद तुम देख लो क्वालकॉम, जिसका स्पेशलाइज है mobile process and wireless technology पे अच्छे से वर्क कर रही है, मैक्सिमम कॉलेज से बच्चे लेके जा रही है। एनवीडिया का तुम देख लोगे known for the GPU and AI chips के ऊपर।
टेक्सा इंस्ट्रूमेंट के ऊपर देख लोगे, focus on analogy and embedded process, ये तुम्हारे सिलेबस का पार्ट है। अगर तुम्हारा ये पार्ट अच्छा है तो चांसेस है तुम्हारा 80% चांसेस है टेक्सा इंस्ट्रूमेंट में तुम्हारा प्लेसमेंट हो जाए, क्योंकि मैक्सिमम बच्चे का होता है। मैं बहुत सारे बच्चे से बात किया हूँ, LinkedIn पे भी देखता हूँ किसी बच्चे ने पोस्ट किया होता है, मैं उससे बात करता हूँ, बहुत रिसर्च करने के बाद वीडियो बनाता हूँ, बस इतना ही बताऊंगा मैं, ठीक है। इसी कारण से रिक्वेस्ट करता हूँ, लगता है मैं तुम्हारे लिए मेहनत कर रहा हूँ, प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करना और ट्राई करना था सपोर्ट दिखाने का। उसके सैमसंग के ऊपर देख लो, बहुत सारी कंपनी था, तो मैं ट्राई किया कुछ ही कंपनी के रिगार्डिंग बताने का। अगर तुम लोग अपना कैंपस का नाम मेंशन करना, मैं ट्राई करूँगा बता देने का ऐसी ऐसी कंपनी आ रही है, कम से कम देख लोगे ना 50 से 60 कंपनी बता दूंगा तो आजकल आ रही है, फ्रेशर्स को लेकर जा रही है। मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, मैं ट्राई करूंगा सारा का सारा कंपनी का नाम मेंशन कर देने का। उसके फ्यूचर में कौन कौन सी कंपनी करी, बहुत सारा था, तुम ठीक है, इंडिया में कौन कौन सी कंपनी इन्वेस्ट की है वर्ल्ड रिपोर्ट में तुम वहाँ पढ़ सकते हो। क्योंकि फ्यूचर में कौन कौन सी कंपनी काम करी, इवन एप्पल तुम्हारा देखोगे ना investing in a chip designing for a device, तुम जानते ही हो, spending into a custom VLSI for self driving car and AI। उसके बाद मार्वल तुम देख लोगे, ईएसएम देख लोगे, एआरएम देख लोगे, ग्लोबल देख लोगे, बहुत ऐसी ऐसी कंपनी है जो तुम्हारा ईसी के ऊपर अभी वर्क कर रही है। समझ में आ गया, प्रेजेंट बहुत सारा कंपनी था, मैं कुछ कंपनी का नाम लिखा हूँ जो अच्छे पैकेज देती है, उसमें से ये पांच है तुम्हारा, और ये सब फ्यूचर में वर्क कर रही है। समझ में आ गया होगा कौन कौन सी कंपनी आ रही है, कौन कौन सी फ्यूचर पे कंपनी वर्क कर रही है। क्या मेरा कंक्लूजन क्या है, देखो मैं बोलूंगा अगर अच्छे IT, NIT, triple IT या फिर कुछ प्राइवेट कॉलेज में अगर मिलता है ईसी या फिर VLSI तुम ले सकते हो, अदरवाइज सारे कॉलेज में अवॉइड करना, तो कैंपस से प्लेसमेंट मिलने वाला है नहीं, और कैंपस में उस तरह का फैकल्टी नहीं मिलेगा तो अच्छा प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं होने वाला है, अगर प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं होगा तो जॉब नहीं मिलने वाला, यही रियलिटी है। उसके तुमको हायर स्टडी ही करना पड़ेगा, वही एक ऑप्शन बच जाता है। इसी कारण से ट्राई करना, कैंपस को चूज कर रहे हो सोच समझ के चूज करना इस ब्रांच के लिए। मेरा क्या ऑर्डर रहेगा, मैं सबसे पहले ट्राई करूंगा ईसी लेने का। ईसी इसलिए लूंगा क्योंकि ईसी का क्या होता है ना, ईसी वाले अप्रॉक्स तुम देख लोगे 95 सीएसआईटी कंपनी में एलिजिबल रहते हैं। उसके बाद क्या है ना, सीपीएस साइबर फिजिकल सिस्टम, ये भी तुम्हारा सीएसआईटी के मोस्ट ऑफ द सिलेबस इसमें भी है तुम्हारा, और साथ में इलेक्ट्रॉनिक्स का भी सिलेबस है। मैं सबके रिगार्डिंग वीडियो बना दिया हूँ, डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट मिलेगा, तुम चेक कर लेना। उसके बाद मैं VLSI लूंगा, सबसे पहले मैं ईसी देखूंगा, फिर सीपीएस, फिर VLSI। शायद यहाँ पे समझ में आ गया होगा VLSI Branch के रिगार्डिंग। फिर भी कोई डाउट आ रहा है कमेंट सेक्शन में पूछो, मैं ट्राई करूंगा रिप्लाई कर देने का। बस मैं इतना ही रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, ये जो मैं रिपोर्ट दे रहा हूँ ट्राई करना इसे पढ़ने का, क्या क्या है, बहुत सारा बहुत सारा अपॉर्चुनिटी होता है फ्रेशर्स के लिए, जिसे जो कि फ्रेशर को बिल्कुल पता नहीं होता। अगर मुझे बोलोगे तो मैं ट्राई करूंगा वीडियो बना देने का। बस इतना रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, लगता है मेरा वीडियो इन्फॉर्मेटिव है, इसे तुम्हारा हेल्प हो रहा है, प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें, चाहे सब्सक्राइब कर ले। कमेंट सेक्शन में बताएं अगला वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए, जिसके रिगार्डिंग कमेंट देखूंगा मैं ट्राई करूंगा वीडियो बना देने का। Thank you.